फिलाल जो है जमू शहर में पूरा जो है इस समय हड़कम मचा हुआ है काफी पैनिक की सुच्वेशन है यहाँ पर और यहाँ पर जो इस समय आप देख सकते हैं कि पुलीस प्रशासन के जो आला अधिकारी आए हैं और जो चीफ सेकेर्टरी जो मुख्य सचु है वो भी पर स्वरक्षा का जाइजा ले रहे हम भी कोशिच करते हैं से बात करने का हम भी प्रयास करते हैं 19 people are in hospital 17 are not been being taken care of splinter injuries two people are critical just give us some time to figure out what exactly happened let us find out what happened actually you have heard the police officers they're saying something was locked from outside so let us wait for them to figure out what exactly was in in the hospital 19 are there they are saying 26 were injured maybe there were minor injuries to the others two people are critical 17 are on the beds they're getting treatment lot of splint this has just been one hour ago a gun to be no you are just just give us two three hours not to my knowledge yet तो बड़ी कबर इसमता जमूबस स्टान से आ रही है आपको हम बता दे यहाँ पर 26 लोग घायल हो गए हैं grenade हमले में grenade दमाके में आपको बता दे 26 लोग जखमी है जिसमें की दो लोगों की हालत नाजुक बताई जा रही है गर्वर्मेंट हॉस्पिटल में उन्हें भरती किया गया है जहां पर उनका इलाज चल रहा है जिसमें 26 लोग घायल हुए है लेदिस खबरों के लिए यूही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले